इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताते हैं। JDU अध्यक्ष Sharad Yadav नरेंद्र Modi के खिलाफ चुनाव प्रचार करने varanasi जाएंगे। India TV से बातचीत में Sharad Yadav ने कहा कि आम आदमी पार्टी ने JDU से Modi के खिलाफ प्रचार करने की अपील की है और अब उन्होंने चुनाव प्रचार करने varanasi जाने का फैसला ले लिया है। Sharad Yadav ने कहा, Modi बिहार में आए और हमारी राज्य सरकार पर आरोप लगाकर गए, अब हमें Modi के आरोपों का मजबूती से जवाब देना है। Sharad Yadav ने इस बात से भी इनकार किया कि देश में Modi की लहर है।
bjp को भरोसा है नरेंद्र Modi की लहर पर, आपको लगता है कि Modi की ऐसी कोई लहर जो देश के दूसरे हिस्सों में कही जा रही है, बिहार में भी है?
Modi ये मीडिया मीडिया की मीडिया ने लहर बनाई है, बहुत मोटा पैसा इसने ले लिया है इसके मालिकों ने, और ये बहुत बड़ा मुद्दा होगा अगले चुनाव, अगले सत्र का, कि सारे पत्रकार पक्के किए जाएं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाई जाए और कोई मालिक पत्रकार नहीं होगा। यह मीडिया बिजनेस हो सकता है, लेकिन वो बिजनेस सच्ची खबर देने का है। यदि सच खबर नहीं दी आपने तो लोकतंत्र को चोट पहुंचेगी, बहुत नुकसान होगा जो हो रहा है।
varanasi से चुनाव लड़ रहे हैं नरेंद्र Modi, बिहार के करीब है, आप जाएंगे, प्रचार करेंगे उनके खिलाफ?
अब भाई मेरे को आपकी पार्टी के केसी त्यागी का फोन आया था, तो उनके लोगों ने काफ़ी उनसे बात की कि हमको वहाँ आना चाहिए, तो अभी तो हम यहाँ हैं।
आप पार्टी के लोग आपसे संपर्क कर रहे हैं,
हमसे नहीं किया, केसी त्यागी है दिल्ली में, उसके यार दोस्त हैं वो, उससे किया होगा।
लेकिन आपसे कोई JDU का इस तरह से समझौता या ये है नहीं, तो क्या आप यदि जाएंगे आपके उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार करेंगे?
भाई जब नरेंद्र Modi यहाँ आ गया तो फेरा तो हमको करना है, हम तो किसी चुनौती से चेहरा तो छुपाते नहीं, तो इसलिए हमको फुर्सत मिली और बात हमको ठीक लगी, क्योंकि वहाँ जाएंगे तो नरेंद्र Modi यहाँ नरेंद्र Modi जी यहाँ दो जगह आए थे, कोसी में, जो हमारा पूरा इलाका जो है इस पे सेवा करते हैं हम, तो वो हमको उसका मजबूती जवाब देना है।
और नीतीश चंद्र से Sharad Yadav ने बात की थी। नीतीश इस वक्त हमारे साथ हैं, हम सीधे उन्हीं के पास चलते हैं। नीतीश, मधेपुरा सीट से वो चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन बड़ी हेडलाइन उन्होंने दी ये कहकर कि नरेंद्र Modi के खिलाफ चुनाव प्रचार वो कर सकते हैं, इसकी तैयारी कर रहे हैं वो।
बिल्कुल सुचारिता, एक बड़ी बात कही है Sharad Yadav ने India TV से बातचीत में और उन्होंने कहा है कि चूंकि कोसी का इलाका है वो उनका इलाका है, यहाँ नरेंद्र Modi उनके खिलाफ प्रचार करने आए थे, तो कहीं ना कहीं इसका जवाब उनको देना है। और फिर उन्होंने ये भी जानकारी दी कि केसी त्यागी से संपर्क किया है aap पार्टी के लोगों ने और ये बात उन तक पहुंचाई है, उनसे अपील की है कि वो varanasi जाएं, नरेंद्र Modi के खिलाफ प्रचार करें। और Sharad Yadav ने भी अपना मन बना लिया है। उन्होंने कहा कि जब वो यहाँ पर आए थे तो मुझे भी varanasi का फेरा लगाना ही पड़ेगा। तो एक तरह से कहें तो Sharad Yadav इस बात को लेकर पूरी तरह से तैयार हैं और उन्होंने ये भी जोड़ा कि अब एन डी ए में वापसी का कहीं कोई सवाल नहीं है। जिस तरह से नरेंद्र Modi पर उन्होंने हमला किया कि बिहार में कोई लहर नहीं है, तो निश्चित रूप से अब Sharad Yadav जो है वो जवाब देना चाहते हैं नरेंद्र Modi को। और varanasi से अब चूंकि मैदान में है, जो इस चरण के बाद जाहिर है सबकी नजरें varanasi की सीट पर होगी, Sharad Yadav वहां जाएंगे और प्रचार करेंगे। सुचारिता।
बिल्कुल, आज नरेंद्र Modi की वडोदरा सीट पर वोटिंग हो रही है और varanasi में चुनाव होना है और Sharad Yadav कह रहे हैं कि वो varanasi जाकर नरेंद्र Modi के खिलाफ चुनाव प्रचार करेंगे।